हेलो विवर्स वेलकम बैक तो आवर यूटुब चैनल तो आज की वीडियो बहुत ही खास और नहीं होने वाली है क्योंकि ये वीडियो नवराती के स्पेसियल लोकेशन के लिए मैं कुछ सेंडर्ल सुस की डिजाइन लेकर आई हूं इसमें जो हैंट वर्क से काम किया गया है ये मोतियों से कलोरिंग मोती बीड्स उन से इसके उपर काम किया गया है और ये आपकी चोली के लिए बैस्ट बैस्ट ओफर होगा आपको इस तरह की सोज में कमफोर्टेबल भी हो गया और गर्बा डांडिया भी आरम से खेल सकते हो इस तरह की संपल आपको उनलाइन अव पूरी हर तरह की चपल देखने को मिलेगी जो दिखने में भी बहुत ही कलरफूल एंड स्टाइलिस है इस तरह की पंपं वाली भी आप आपकी चन्या चोली के साथ कैरी कर सकते हैं ये बहुत ही खुशूरत लुक देगा आपको और ये इसकी हील ज्यादा नहीं होने के कार ये आपको ज्यादा तर खड़े रहने में भी तकलिफ नहीं होगी इस तरह की हैंड वर्ट स्मूतियों से पर्ड से काम की गए भी बहुत ही खुशूरत लगती हैं ये रंग भी रंगी आपकी चोली के साथ बिल्कुल पर्फेक्ट मैच होगी इस तरह की ही चपल आप पूल वाच कीजिए ताकि आप एक भी डिजाइन मिस ना करो और बीच में से आप स्किप करोगे तो आपको डिजाइनिंग के आइडियास नहीं मिलेंगे और इसमें इतनी खुशूरत खुशूरत मैंने आगे भी चपल एड की है जो आपके दिल को बहुत ही बाज आएगी इस तरह पॉम-पॉम वाली कलर स्पूल तो बहुत ही कुशूरत लगती है आजकल इस तरह की बहुत ही ट्रेंडिंग में चलती है और आपके पैरों को भी दर्द भी नहीं देती इस तरह की संपल और आप ज्यादा चलने के लिए भी कमफर्टेबल होगे और यह हर तरह की में इसथ त्रेस के साथ आप स्थ कर सकते हैं पर हर के बाएयर कर सकते हैं छुरुपी उब्र कि सुजबाय करना ही चाहिए आपको फ्लिट कार्ट निसो एमेजोन मींत्रा इस पर आसानी से मिल जाएगी इस तरह की चपल और आप यह ऑनलाइन ट्राइ करें इस तरह की चपल आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रही है यह तो आपके ट्रेसिस के साथ बिल्कुल एंड परफेक्टली मेच करेगी और यह इसके उपर ऑक्सिडाइज वेलरी से काम किया गया होता है इसलिए यह बहुत ही के साथ भी व्यार कर सकते हैं और जिन्स के साथ तो इसका लुप इतना खुबसूरत लगता है कि आप उच्छो ही मत यह पहुत स्टाइलिस एंड कॉंफोटेबल है आप इसे ज्यादा तेट भी व्यार कर सकते हैं तो वीडियोस कैसी लगी अच्छी लगी है के नहीं लगी कॉंच में जरूर बताएं और आप लोग मेरे सब्सक्राइबर हो आपकी पसंद ना पसंद मुझे भी पता चलना चाहिए इसलिए वीडियो अच्छी लगी हो तो अच्छी बताएं और नहीं अच्छी लगी हो तो भी बिलकुल बेज छिचक आप कॉंच में बताना कि दी आपकी वीडियोस में ये गलती है वो गलती है तो मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि नहीं मेरी वीडियोस में यहां गलती हो रही है मैं यहां गलती कर रही हूँ तो मुझे भी आइडियास मिल जाएगा आपके लिए कुछ अच्छा और बहतरीन करने का और आप बताओगे नहीं तो मुझे पता नहीं चलेगा कि मेरी वीडियोस कैसी है कोई भी हो उसको तो उसका काम भला ही लगता है इसी तरह मुझे भी मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कुछ अच्छा किया लेकिन सामने वाले की नगजर ये से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपने अच्छा किया है या नहीं इसलिए सामने वाले को पसंद आना चाहिए अगर आपको पसंद आएगी तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा कि नहीं मेरा काम साटिस्टाइज है और आपको नहीं अच्छा लगा तो मुझे भी पता चलेगा कि नहीं मुझे इसमें और महनत करने चाहिए और ज्यादा अच्छा बिनाना चाहिए इसको इसलिए प्लीज यार कॉमेंट में अपना फीड़बैक दे और मेरी वीडियो को बेहतरीन करने के लिए मुझे भी मौटिजमेशन मिल जाएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक कैर अल्ला हाफिज बाबाई दुआओं में याद रखना आप मैं भी आपके लिए दुआ करूँ आप भी मेरे लिए दुआ कीजिएगा और आप सब भी खुश रहें और मैं भी खुश रहूँ अल्ला हाफिज